वेलकम टू स्टड़ी ट्वंटीफर उदेपूर आज की इस वीडियो में हम चतिसगड सेट एक्जाम 2018 का जो पेपर हुआ था उसको इस वीडियो में डिसकस करेंगे सबसे पहला प्रेशन देखिए यदि मांग वक्र एक आयताकार अतिपरवला है यह मतलब rectangular hyperbola है तो जो elasticity है वो क्या होगी equal to 1 तो आपको answer इसमें कौन सा हो जाएगा option D मांग वक्र का आकार अगर आयताकार अतिपरवला है rectangular hyperbola होता है इस आकार का अगर होता है तो यहां पे जो elasticity है वो क्या होती है equal to 1 क्योंकि यह दोनों जो area होते हैं वो क्या होंगे बराबर हो रहे है इस तिति में क्या होगा elasticity मांग के लो जिकाई के बराबर होगी जिसमें आपका D option जो है वो सही है अगला है वितरण के दक्षता वह बिंदू है जहां efficiency of distribution के अगर हम बात करें तो दो व्यक्तियों के बीच में वस्तों का जो वितरण है उसकी जो MRS है वो क्या होने चाहिए बराबर MRS दो वस्तों माना की X और Y है यह A व्यक्ति के लिए बराबर होने चाहिए किसकी MRS XY B व्यक्ति के लिए ठीक है दोनों व्यक्तियों के लिए जो marginal rate of substitution है वो क्या होने चाहिए बराबर होने चाहिए तो D option आपका यहाँ पे सही है अगला देखिए मांग वक्र जो शेतिज अक्ष के समानांतर है और मात्रा दर्शाता है किमत लोच निमलिकित के बराबर है ठीक है हमारा मांग वक्र का आकार कैसा है X axis के parallel है इस तरह के से और यहाँ पर जो elasticity है मांग की लोच यह वो क्या होती है अनन्त होती है infinite होती है इसलिए correct answer आपका कौन सा हो जाएगा बी option ठीक है यह क्या दर्शाता है कि वस्तू की किमत में अगर परिवर्टन नहीं भी हो तो भी वस्तू की मांग में बहुत जादा परिवर्टन होता है मतलब किमत के स्तिरेने पर वस्तू की मांग बढ़ भी सकती है गड़ भी सकती है और इस सिस्टिम में मांग वकर का जो आकार है वो X, X के समानंतर होगा लोज केसी होगी, इन्फाइनाइट होगी, अनंत लोजदार होगी अगला है, नीचे गिरते हुए आईसो क्वांट या जिसको हम हिंदी में कहते हैं सम उत्पाद वकर तो सम उत्पाद वकर पर अगर हम M.R.T.S की बात करें, ये आपका सम उत्पाद वकर हैं जो हमारा तटस्ता वकर की आकार का होता, ये आपका होगा इसो क्वांट कर ये यहां पर X, X जो होता उदर हम क्या लेते हैं, Labour, Ström की मातरा लेते हैं और Y पर हम क्या लेते हैं Capital पुंजे की मातरा लेते हैं ठीक है यह आपका Delta के होगा और यह हमारा होगा Delta L ठीक है और इसको MRT जो होती है उसको हम प्रदिश्चित कैसे करेंगे DK by DL ठीक है और यह घड़ती होती है रिनात्मक होती है इसलिए इसमें आपका Correct answer कौन सा हो जाएगा Option A First Option आपका यहां पर सही होगा अगला देखिए मिलान करना है सुची एको को सुची दो के साथ में लगान सीमान्त एवम अधी सीमान भूमे की बेदात्मक अत्तिरेक है रिकार्डो का जो लगान सीद्धान थे उसमें उनोंने क्या बताया था कि कुछ भूमिया क्या होती है अधिक उपजव होती है और कुछ भूमिया क्या होती है कम उपजव और जो सबसे कम उपजव भूमिया होती है उसकी तुलना में आभास लगान, क्वाजी रेंट के अगर हम बात करें दिया है, उधाना किसके साथ में संबन दीते हैं, मार्शल, क्वाजी रेंट आपका क्या होता है, कुल आए में से, कुल परिवर्तनशी लागतों को क्या कर दिया जाए, माइनस, टोटल रेविन्यू में से टोटल कर लेना है सुची एक को सुची दो के साथ में यहाँ पर भी आपको मिलान करना है तो जो जेम्स डूसन बरी है उसका संबन किसके साथ में है relative income hypothesis ठीक है सापेक्ष आई परिकल्पना है जिसको हम तुलनात्मक आई परिकल्पना कहते है तो सबसे फिल आपका कहाना है चाहिए टू आना चाहिए बी आना चाहिए प्रोपेसर किन्स की जो अउधाना थी उसको हम कहते है निर्पेक्ष आय परिकल्पना ठीक है निर्पेक्ष आय परिकल्पना किसके साथ में संबन दिते हैं आपकी प्रोपेसर किन्स के साथ में एंडो एवं मोधिक लियनी की जो अउधाना है वो आपकी Life Cycle Hypothesis जीवन आय जीवन चक्र परिकल्पना और Friedman के जो अउधाना थी वो आपकी कौन सी थी इस्थाई आय परिकल्पना Permanent Income Hypothesis थी के तो इस तरीके सा आपको यहां पर मिलान करना है अगला है Milton Friedman के अनुसार मुद्रा का जो परिमान सिद्धान्त है उसका सम्मन किसके साथ में है तो Friedman का क्या मना था कि जो Quantity Theory of Money है वो एक्चली में क्या है Demand for Money मुद्रा की मांग का सिद्धान्त है D option आपका यहां पर सही है अगला है Chamberlain की लागत की जो अउधाना है मतलब Chamberlain ने लागत की अउधाना को किस रूप में प्रस्तुत किया था तो Chamberlain का जो Concept था आपका एकाधिकारी प्रतिसपर्दा Monopolistic Competition जिसमें सभी फर्में क्या करती है जो उत्पादन करती है उन्में थोड़ा बहुत अंतर पाये जाते है जिसको हम कहते हैं उत्पाद विबिदी करन प्रोड़क्ट डिफ्रेंशेशन और इस इस्तिमें क्या होता है सभी फर्में अपनी वस्तों को ज़्यादा बेचने के लिए क्या करती है एड़टाइजमेंट करती है जिसको विक्रे लागते कहा जाता है सेलिंग कोस्ट कहा जाता है तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सी ओप्शन अगला है अल्पकाल एवं दिर्गकाल में फिलिस्वक्र किस शर्त पर बिन्न होता है ठीक है उनकी बीच में जो वेरेबल होते हैं उनकी बीच में सम्मंद हो के आधा पर क्या होगा वो अलग होगा भी ओप्शन आपका यहां पर सही हो जाएगा अल्पकाल के अगर हम बात करें तो अल्पकाल में जो फिलिस्वक्र हमारा होता है वो कैसा होता है निचे की और गिर्टावाटी के जो क्या बताता है मुद्राजपिती और बेरुजगारी की दर में विपरे संबन होता है जबकि दिर्ग काल जो होता है उसमें क्या होता है फिलिस वकर काकार कैस होता है वाई अक्ष के पेरलल होता है मतलब वर्टीकल होता है एक तरह से इसको हम क्या कहते हैं में कि मुद्राइश्पिती और बेरूजगारे की दर में दिर्ग काल में कोई संबन नहीं होता है तो विबिन्चरों की बीच में संबन बरताता है ये इसलिए आपका यहां पर ऑप्शन हो जाएगा अगला है लिपसे की फिलिफ्स वकर की दर्शिमान वस्तू सिद्धान की अधारना क्या है तो जो प्रोपेसर लिपसे थे उन्होंने फिलिफ्स वकर को श्रम बाजार के साथ में संबन दित किया था मतलब जो मौदरिक मजदूरी होती है और बेरूजगारी की दर होती है उनके बीच में उन्होंने संबन को बताया था 1960 में उन्होंने अपनी थियो तो यहाँ पर आप देखोगे आंसर कोई सा हो जाएगा option हमारा C क्योंकि उन्होंने श्रम बाजार के साथ में संबंदित किया था ठीक है श्रम बाजार का मतलब जो मजदूरी दर होती है उसमें परिवर्तन के आधार पर उन्होंने फिलिफ वकर को बिरुजगारी के साथ में संबंदित किया था अगला देखिए कल्यान वेलफिर जो होता है उसको हम क्या कहते हैं एक तो objective concept कहेंगे वस्तु प्रे का उधाना कहेंगे और दूसरा ये value judgment के साथ में संबंदिते B और C दोनों सही हैं correct answer आपका हो जाएगा B option अगला है सू इसपस्ट उब्भो की आउधाना का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था सू इसपस्ट उब्भो का मतलब क्या हो गया मतलब ऐसी वस्तु का प्रियोग बढ़ाना ऐसी वस्तु की मांग करना जो व्यक्तियों के social status को दर्शाती है मतलब जो luxury goods होती है उनका प्रियोग व्यक्ति क्या करता है ज़्यादा करता है जब किमत क्या होती है बढ़ती है जो मांग के नियम का अपवाद है तो ये किस ने बताया था प्रोपेसर वेबलन ने बताया था D option आपका यहां पे सही है अगला है अर्थि व्यवस्ता को एक निश्चित प्रतिशत में बढ़ाने के लिए विन्यों के कितना होना चाहिए जो उसका पुंजी उत्पाद अनुपात है और रास्तियाय में जितनी व्रदी होने चाहिए दोनों के गुणन फलके बराबर है मतलब D option आपका यहां पे सही है एक अधिकार को नियंतरित करने के लिए कौन सा अधिन्यम पारित क्या गया है MRTP Act कहा जाता MRTP Act का उद्देश क्या है एक अधिकार को नियंतरित करना 1991 में आया था यह अगला है सुची 1 को सुची 2 के साथ में आपको यहां पे मिलान करना है PQLI जीवन की भोतिक गुणवत्ता का जो सिध्धानते जो अधाना है वो 1979 में D. Morris के द्वरा दी गई ते सबसे पहले आपका फस्ट आएगा उसके बाद में देखिए HDI मानविकासुच कांग के वो महभूबूल हक के द्वरा दिया गयता है 1990 में और भारती अर्थिशास्त्री अमरति जो सेन है उन्होंने भी इसका समर्थन किया तब फिरा आएक आपका थर्ड एशियन ड्रामा बुग जो है वो किसके द्वरा लिकी गई ये गुनार मिडल के द्वरा और जो नियो क्लासिकल ग्रोथ मोडल है वो किसका है प्रोपेसर सोलो का है तो ये आपको इस तरीके से यहाँ पर मिलान करना है अगला है निम्न लिखित में से राज्य की बढ़ती गती विधियों का जो नियम है वो किसके द्वरा प्रतिपादित किया गया था वाइजमेन और पिको के द्वरा ठीक है वाइजमेन और पिको का जो सारदिक वेका सिध्धान तो उसको हम क्या कहते है राज्य की बढ़ती गती विधियों का प्रतिय सिध्धान कहते है मतलब सरकार का जो खर्चा होता है वो क्या होता है निरंतर बढ़ता जाता है इसमें आपको विस्थापन प्रभाव की जो अधाना है वो भी साथ में पूछ जाती कदिरे विस्थापन प्रभाव का जो संबंध है वो भी किसके साथ में संबंधित आपका वाइसमेन और पिको की अधाना के साथ में सम्मधित हैं अगला है निन लिकित में से कौन सी करपदती अधिक समान आई वित्रण को प्रोचसाइद करती है मतलब जैसे जैसे आई बढ़ती जाती है आई अगर ज़्यादा है तो कर कि दर है क्या होगी यह कम होगी मतलब इसको क्या कियते हैं Progressive Tax System कहेंगे प्रगतिशील कर्र पना ले ठीक है यह option आपका यहां पर सही होगा अगला है भारत में केंदर सरकार की कुल कर्र राजस में किस कर्का जो योगदाने हो वो सर्वाधिक है अगर 2425 का अगर आप बजट देखोगे तो उसमें जो income tax है ठीक है आएकर से प्राप्तियां ज्यादा होने का अनुमान बताया गया है ठीक है बाकी अगर आप 2018 के पेपर इसके साफ से देखोगे तो पहले आपका क्या था निगम कर था ठीक है लेकिन बरतमान में सरकार ने बताया है कि आएकर की जो प्राप्तियां है वो निगम कर की तुलना में क्या है ज्यादा होगे ठीक है प्रियोग की जाती है समुदाए के सभी लोगों के दरवबो की जाती है बिलकुल सही है आपका तो इसमें ए ओप्षन जो लिखावा है वो सही है उसके बाद में देखिए ये एक तरह से क्या होती है नोन ड्राइवल होती है घेर प्रतिदवन्दी होती है ये भी बिलकुल अगला हैं समानां तक शेती जवित्रन के लिए 14 वितायोग द्वारा 13 वितायोग की तुलना में कौन से नए चोरों को शामिल किया गया है तो 14 वितायोग में एक तो 2011 की जो जिन संक्या थी और फोरेस्ट वन अच्छा दन कितना है किसी राज्य में इसको उन्होंने समिलित किया गया था और अभी आपको जो 15 वितायोग हैं उसकी जो सिफारिशे हैं वो आपको ध्यान रखनी हैं उनको आपको लर्न करना है अगले जो एक्जाम होंगे उसमें आपको 15 वितायोग के बारे में पुछा जाएगा अगला हैं यह किस अर्थ शास्ती का कतने की अंतर राश्टी वियापार निर्पेक्ष लाब के सिद्दान पर आदारे थे ठीक है अंतर राश्टी वियापार का जो निर्पेक्ष लागत सिद्दान ते वो किसका हैं एडम इस्मित का हैं अंतर रास्ती व्यापार को जो सापेक्षिया तुलनात्मक लागत सिद्दान ते वो किस के द्वरा दिया गया था रिकार्डो के द्वरा आधुनिक सिद्दान जो है वो किस के द्वरा दिया गया था हैक्षर ओलिन के द्वरा वो जो अवसर लागत सिद्धान थे वो प्रोपेसर हेबर लर के द्वरा दिया गया है ये चारों अंतर अस्री व्यापर के सिद्धान थे वो किस ने दिये थे उन अर्थि शास्त्रों के जो नाम है वो अधिकतर एक्जाम में चाहिए वो आपका PZT exam होता है या दुसरे जो computation exam होते हैं उनमे अधिकतर ये पुछे जाते हैं Next आपका है बाजार की सभी भागों में विनिमय दर को किसके द्वारा एक समान रखा जाता है विनिमय दरों में जो अंतर होता है उसको मतलब एक बाजार की तुलना में दुसरे बाजार में अगर विनिमय दर में अंतर पाए जाता है ठेक है उससे लोग क्या करेंगे जो सक्टे बाजी वो लाब कमाने की चस्टा करते हैं उसको बराबर रखने का जो प्रियास किया जाता है उसको हम क्या कहते हैं एक्सचेंज आर्बिट्रेज कहते हैं विनिमय विवाचन कहा जाता है अगला है बुक्तान संतुलन का मोदरिक उपागम बुक्तान संतुलन के अनिवारितह किस रूप में देखा जाता है बुक्तान संतुलन का अगर मोदरिक उपागम है तो वो किस रूप में देखेगा मोदरिक गटना के रूप में ही देखेगा अगला हैं अंतर रास्ती व्यापार के संदर में तुलनात्मक लागत का सिद्धान किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था मैंने उपर आपको बताया था जो कमपेरिटिक कोष्ट थियोरी हैं वो किसकी हैं प्रोपेसर रिकार्डो की है अगला देखिए वे परिवर्तन नीतियों का उप्योग संतुलन भुक्तान में गाटे को मूलता इसमें परिवर्तन लाकर सुधारा जा सकता है देखे विने मैदर में परिवर्तन लाकर सुधारा जा सकता है भी ओप्शन आपका यहां पर सही होगा अगला है भारत में प्रवासन हेत्तू मुख्य जिम्मेदार कारक प्रवासन का मतलब लोग एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर जाते हैं तो वो आए कमाने के लिए पेसा कमाने के लिए जाते हैं मतलब इसके कारक कौन से होंगे आपके आर्थिक कारक होंगे ये अगला है विदेशी संस्तागत निवेश को द्वारा पोर्टफोलियो निवेश मतलब कोई भी विदेशी संस्तागत इंस्टिटूशन है अगर वो भारत की किसी कंपनी बे निवेश करते हैं दूसकों हम क्या कहते हैं FII कहते हैं ठीक है FII निवेशक कहा जाता है B option आपका यहां पर सही है अगला है इसमें हमको सुची एक को सुची दो के साथ में सुमेलित करना है तो सबसे पहला अगर हम शुद्ध घरेल उत्पात की बात करें तो शुद्ध घरेल उत्पात के लिए क्या क्या जाएगा जो GDP है उसमें से हम क्या करेंगे गिसावट वेड डेप्रिशेशन को माइनस कर देंगे तो सबसे पहला आपका क्या आना चाहिए option तीसरा आना चाहिए टेके शुद्ध घरेल उत्पात को ग्याद करने क्या क्या जाएगा GDP में से गिसावट वेड को माइनस कर देंगा तो सबसे पहला आपका क्या होगा तो सबसे घरेलू उत्पात का मुल्य है से मत्य वर्ती उप्योग का जो मुल्य होगा उसको हम क्या करेंगे माइनस कर देंगे ता आपका क्या जाएगा सकल गरेल उत्पाद में के मुल्य में से अगर आप मत्य वर्ती उप्योग का मुल्य माइनस करोगे दिये क्या आएगा सकल गरेल उत्पाद आएगा ठीक है ये इ शुद्धर रास्टी उत्पाद को आपको मिलान करना है इन में से ठीक है देखो GDP माइनस विदेशों से प्राप्त आए यह ता आपका नहीं होगा देखें यह सकल रास्टी उत्पाद है तो यहां पे थोड़ी मिस्टेक है यह यहां पे आपका क्या होना चाहिए प्लस होना चाहिए ठीक है GDP में आप विदेशों से प्राप्त आए को प्लस करोगे तभी आपके पास में क्या आएगा सकल रास्टी उत्पाद आएगा देखो सबसे पहले आपका शुद्ध जो गरेलू उत्पाद हैं वो किसके साथ में समझ देते हैं GDP में से हम गिसा उटवे को माइनस कर देंगे फिर आपका जो सकल रास्टी उत्पाद उसको आप ग्याद करने के लिए क्या करोगे जो GDP है उसमें विदेशों से प्राप्त आए को प्लस करोगे तो ठीक है जो गरेलू आपका है उसमें विदेशों से प्राप्त आए को प्लस कर देंगे क्या जाएगा आपका रास्टी उसके बाद में जो आपका शुद्ध रास्टी उत्पाद है तो यह आपका क्या हो जाएगा GDP प्लस विदेशों से प्राप्त आए माइनस जो डेप्रिशेशन है तो यह शुद्धा जाएगा आपका और सकल गरेलू उत्पाद ग्याद करने के लिए हम क्या करेंगे GDP में से गिसावट को माइनस कर देंगे ठीके फिर यहां पर आ जाएगा और यहां पर आ जाएगा इस तरिके यहां पर थोड़ी मिस्टे की माइनस लिखाओ यहां पर क्या होना चाहिए था प्लस होना चाहिए था अगला है सुची एक को सुची दो के साथ में आपको यहां पर मिलाना है जवार ग्राम सम्रदी जो योजना है वो आपकी आई थी 99 में अप्रेल 99 मतलब सबसे पहले क्या आना चाहिए आपका सेकंड उसके बाद में नेशनल फेमिली बेनिफिट इसकिम जो है वो आपकी आई थी 95 में अगस्त 95 यहां पर भी दे रखा है अगस्त 95 यहां पर भी दे रहा है दोनों में से कोई भी हो सकता है ठीके लेकिन उसके बाद में आपको क्या देखना होगा जो महात्मा गांदी नरेगा है ठीके देखो नरेगा आपका आया था 2005 में और उसका नाम बदल के महात्मा गांदी नरेगा MG नरेगा यह को बढ़ दिया था अक्टुमबर 2009 में था आपका आना चाहिए और फिर नेशनल ओड एज जो पेंशन स्कीम है ठीके वो आपकी आजाएगी अप्रेल 99 में अप्रेल 99 यह भी क्या आएगे आपकी अगस्त 95 में तो इस तरीके से आपको मिलान करना है जो जवहार ग्राम समर्दी योदना आपका यह हो जाएगा अप्रेल 99 फिर आपका मर्नर यह जो है वह जाएगा 2009 और बाकी यह दोनों इस साब से ओप्शन की साब से आप देख लेना कि कौन सा काना ठीके बाकी दोनों में बी और डी दोनों कांसर तो आपका क्या है अप्रेल अगस्त 95 यह दोनों कांसर ठीके अगला देखिए यदि एक सुरवाईत वो स्वतंत्र चर हैं तो उनके बीच में सह प्रसरन क्या होगा ठीके अगर स्वतंत्र चर उनके बीच में किसी परकार का संब्द नहीं तो प्रसरन भी क्या होगा शुन्य होगा अगला है एक द्वी पद वित्रन के लिए निम्नामसर सुचना जी गई आपको ठीके एन दे रखा है कितना 60 पी कितना दे रखा है 0.7 और क्यू आपका कितना दे रखा है 0.3 तो उसमें इस वित्रन का प्रसरन क्या होगा आप वेरियंस आपको निकालना है ठीके और वेरियंस आपका क्या हो जाएगा एन पी क्यू ठीके एन पी क्यू मतलब एन आपका कितना है यहां पर 60 इन टू.7 इन टू.3 और तीनों को आप मल्टिप्लाइ करोगे दिया आपका कितना ना चाहिए 12.6 ठीक है मतलब आपका A option आजाएगा यहां पर अगला है यदि बीटा 2 ज़ादा है किसकी तुलना में 3 से 3 से अगर ज़ादा है इस तो हम क्या कहेंगे लेप्टो कल्टिक करव कहेंगे option आपका कौन सा हो जाएगा ठीक है आपका यहां कारा कर इस तरुके सबन वक्र बनाएं यह वक्र आपका क्या दरशारा है बीटा जो है वो 3 से ज़ादा और 3 से ज़ादा इसको हम क्या कहेंगे लेप्टो कल्टिक कहेंगे ठीक है लेप्टो कल्टिक मतलब यह हो जाएगा आपका option C ठीक है केवल B जो है वो क्या है सही है तो यह आपका होता है Leptokartic जिसमें बिटा की जो value हो क्या होती 3 से ज़्यादा यह आपका होता है Mesokartic जो बीश में होगा Mesokartic में बिटा की value क्या होती equal to 3 और 3 से कम होती उसको आप क्या कहते हो Plato-Kartic कहते हैं ठीक है Leptokartic तो यहाँ पर Leptokartic बिटा की जो value हो 3 से ज़्यादा है मतलब आपका option हो जाएगा इसमें C अगला है यह तनी निर्धारन गुणांग 0.12 है और एक प्रतिकम गुणांग आपका क्या है 0.3 तो दूसरे प्रतिकमन गुणांग का मुल्य देखिए आपको पता होना चाहिए कि R की जो value होती है वो किसके कोल होती है Bxy into Byx Byx का under rule ठीक है और निर्धारन गुणांग आपका क्या होता है इस correlation का इसका मतलब यह R square आपका जो है इसको हम क्या कहते हैं Coefficient of Determination निर्धारन गुणांग कहते है इस formula में आप video एक दीजिए कितना हो जाएगा 0.12 equal to 0.3 और दूसरे का आपको निकालना माना क्या आप मान लिजिए इसको X मान लिजिए X equal to आपका क्या हो जाएगा 0.12 upon 0.3 कितना हो जाएगा 0.4 हो जाएगा मतलब answer आपका कौन सा हो जाएगा A option यहाँ पर सही होगा अगला है 2, 4, 0, 16, 32 का जामित्ती मात्यदी के बीच में एक video आपका क्या है 0 आपका इसका मतलब इसका जो geometric meaning वो क्या होगा 0 होगा अगला है एक बेक में 7 लाल 12 सफेद और 4 हरी गेंदे तो बेक में से एक गेंद निकल जाती है उसके सफेद होने की प्रायक्त सफेद गेंदे कितनी है 12 और कुल गेंद कितनी है 7 प्लस 12 प्लस 4 ठीक है 7 और 12, 19, 23 23 12 upon 23 मतलब एफशन आपका यहाँ पर सही होगा अगला है सममित बंटन के लिए बिटा वन क्या होगी देखिए आपका जो डिस्टिबिशन है वो सिमेट्रिक हैं उसमें बिश्मता नहीं है इसका मतलब बिटा वन की जो विलिऊ होगा क्या होने चीए आपकी 0 होने चीए ठीक है ओप्शन आपका तो इसमें भी ओप्शन हो जाएगा ये बला next है मांग के नियम के संबड़ में कौन सा कTHन सही है सही नहीं है ठीक है कौन सा कथन गलत ही आपको बताना है तो यह गुणात्मक कथन यबात तो सही है जो कि मांग के नियम के बता था किमत बढ़ने पर वस्तु की मांग क्या होगी गटे की तो गुणात्म करते हैं बिल्कुल सही है यह कीमत मांगे मात्रा की बीच में वीपरिस समंग को बता था यह भी आपका सही है यह मांग में प्रतिशत परिवर्तन को इस्परस्ट करता है यह गलत लग रहा प्रतिशत परिवर्तन को नहीं बताता यह क्या बताए केवल कि कीमत में परिवर्टन से मतलब कीमत बड़े की तो मांग गटेगे लेकिन कितना परिवर्टन होगा उसको हम किसके दवरा देखते हैं elasticity ठीके मांग की कीमत लोज के दवरा तो यहां पर मांग की नियम के संबन्द में कौन सा कतन सत्य नहीं है c option आपका यहां पर सही है अगला है मांग वकर का buy और shift होना ठीक है यह मारा demand करव है यह मारा supply करव है यह संतुलन होता है अगर demand करव जो है वो leftward shift हो जाए मतलब इधर जिसका मतलब यह क्या दरशाता है मांग में decrease in demand D option आपका यहां पर सही होगा अगला है किसी वस्तु को उत्पादन फुलन आपको यहां पर दे रखा है इस सुचना के आधार पर बताए कि निमने में से कौन सा फुलन return to scale मतलब जिस अनुपात में उत्पादन के साधन को हम बढ़ाएंगे अगर इनको हम दुगुना कर देंगे उत्पादन भी क्या हो जाएगा दुगुना इसका मतलब यह जो किसको दर्शा रहा है उत्पादन के इस्थिर प्रतिफल को दर्शा था है A option अगला है मांग बराबर 8-P और आपकी क्या है 4-P इस इस्थिति में सम्तुलिक किम्मत था मात्रा करमशा क्या होगी ठीक है तो देखिए यहाँ पे आप निकल लेजिए 4 प्लस P इक्वल्टो क्या है 8-P ठीक है तो माइनस P को आप इदर ले कितना हो जाएगा P प्लस P 2P हो जाएगा और 8 तो यहीं 4 इदर आपके क्या हो जाएगे माइनस क्या हो जाएगे 8 में 4 गे 4 तो P क्वल्टो आपका क्या जाएगा 2 ठीक है तो P आपकी 2 कहां पे देको दोज़दे के रहेगी A में भी दे रखी B में दे रखी है अब P की जो विलिट 2 आई है 2 मतलब फर्स्ट ऑप्शन आपका यहां पे सही है अगला है निम्न लिखित अभी ग्रहितों के में किस गुन्ग धर्म से पता लगता है कि भूकता के उदासियन वक्र एक दूसरे को नहीं काट सकते है ठीक है यह आपके हो जाएगी यह दोनों मानिता हैं मतलब जो हमारे इंडिफरेंस करो होते है वो कभी भी एक दूसरे को नहीं काटते हैं ठीक है क्यों नहीं काटेंगे अगर काटेंगे इस बिंदू पर जो संतुस्टी वो क्या हो जाएगी बराबर हो जाएगी जबकि अलग-अलग तटसता वकर क्या होते है संतुस्टी के अलग-अलग इस तरको दर्शाते हैं और जब किसी समय में अगर A, B से ज़दा है और B, C से ज़दा है तो हमेशा A क्या होगा C से ज़दा होगा ठीक है अगर ये काटते हैं हमारी जो मानिता है वो क्या हो जाती? गलत हो जाती है इसलिए A और B ये दोनों मानिता हमारी क्या हो जाएगी? गलत हो जाएगी कब जब तटसता वकर एक दुस्ट्रे को काटते हैं तो इसमें आपका आंसर कौन सा हो जाएगा? Option D और फिर क्या होती है? बढ़ती है तो सिमाद लागत वकर यूअकार का होता है ये हमारा अभी कहतने बिल्कुल सही है तो दुसरा क्या देरे का साथ में उत्पादन चेतर में परिवर्तनशिल समन उपाता का नियम जो है वो क्रियाशिल रहता है मतलब लो ओफ वेरियबल प्रोपोर्शन की वज़े से क्या होता है सिमाद लागत वकर गाकार यूग वकार का होता है बिल्कुल सही है ठीक है लागते पहले गड़ती और फिर क्या होती है बढ़ती है उसका रिजन क्या है लो ओफ वेरियबल प्रोपोर्शन तो यहाँ पे correct answer आपका कौन सा हो जाएगा option A अब देखिए लेकिन जो आपकी answer की हैं उसमें B option को सही मान रखाएं ठीक है बाकिया होना क्या चाहिए इसमें आपका first option सही होना चाहिए अगला है निवेश गुणकों के अनुसार जब कभी निवेश बढ़ता हैं तो में क्या होगी कई गुणा बढ़ती हैं तो यहाँ पे आपका answer कौन सा हो जाएगा first income अगला है टोबिन के अनुसार मुद्रा की जो लेंदेन मांग है ठीक है जो transaction की दर के उपर निर्भर करती है अगला है निर्यात में व्रदी से आईएस वक्र दाइंग और इस्तांतरित करता है ठीक है अगर export हमारे बढ़ेंगे तो जो आईएस वक्र हैं वो क्या होगा right word ठीक है दाइंग और इस्तांतरित हो जाएगा तो यह कर्थन तो आपका बिलक अगला है मुंडल फ्लेमिंग मोडल के अनुसार परिवर्तनशिल विनिमे दर थता पूर्ण पुंजी गती शिल्टा के अधिन जो राजकोशी निती है वो आपकी क्या होगी अप्रभावी होगी ठीक है एस इस्ति में क्या होगा मोधिर्ग निती का जो प्रयोग है उसको करके रास् रोजगार से सम्मंदित किंस के सिध्धान के महत्वन कारक कौन कौन से हैं ठीक है प्रोपेसर किंस का क्या मनना था एक तो अर्थ विरस्ता में अलप रोजगार इस्तिति पाई जाती है अलप रोजगार पे संतलन होता है और दूसरा उन्होंने डिमाइंड साइट जो ठीक है ए और डी इसका मतलब करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा आपका ओप्शन बी सिमान्द उब्वोग प्रवर्ती के संब्बन में कौन सा कथन सही नहीं है और सिमान्द उब्वोग प्रवर्ती बढ़ती है जैसे बढ़ने के साथ में सिमान्द उब्वक प्रवर्ती क्या होगी घटे की और निर्धन लोगों की जो सिमान्द उब्वक प्रवर्ती हो अमिर लोगों की तुलना में उची होती है यह बिल्कुल सही है तो यहाँ पर पुछा था कौन सा कत्थन सही नहीं है तो correct answer आपका हो जाएगा C option अगला है किंस के निवेश गुनक का सुत्र क्या है तो यहाँ पर आपका B option सही है अगला देखिए उब्वक से संबंदित जीवन चक्र की परिकल्पना के अनुसार उब्वक का जो संबंद है वो किसके साथ में है तेके जीवन चक्र परिकल्पना मेगर हम देखे हैं तो लोगों द्वारा जो उब्वक किया जाता है वो उब्वक किसके उपनिर पर करेगा कि लोगों के द्वारा अपने संपून जीवन में कितनी आय कमा सकता है आय कमाने की क्या प्रत्याशा है टेके जीवन की आय प्रत्याशा कितनी है D option यहाँ पे सही है Next देखते हैं Friedman के अनुसार निम्न में से किस पर मुद्रा का परी संचलन निरभर करता है टेके मुद्रा का जो संचलन वेग होता है Velocity of Circulation of Money जो होती है वो किस के ओपर Depend करेगी टेके एक तो Bonds की ब्याजदर के ओपर निरभर करेगी सामानने कीमत इस तर में परीवर्तन पर भी निरभर करेगी और निवेश से बचत आय अनुपाद इन तीनों के ओपर निरभर करेगी अगला है मुद्रा स्रजन multiplier नियूंतम आरक्षित अनुपाद का विलों के बराबर होता है यह आपका अभी कथन दे रखा है ठीक है बिल्कुल सही विलों रूप से संबन्दित होगा जब आरक्षित अनुपाद अगर जादा होगा तो मुद्रा जो घूना के वो उसका मुल्डी के आओगा कम होगा तो विप्रित रूप से संबन्दित है और फिर एक पूर बैंकिंग प्रणाली अपनी अतिक्त रिजर्ड के बराबर की राशी न्यू क्रेडिट के लिए ग्रांट कर सकता है दूनों यह पर सही लग रहे है आंसर आपका हो जाएगा A option नेक्स देखिए तीवरा आर्थी विकास की प्राप्ति के प्रकरण में विकासिल देश्यों दुवारकी जाने वाली विदेशी सायता पुँझी अत्वा विदेशी उदार पुझी के संदर में द्वी अंतराल विश्टेशन ठीक है जो आपका द्वी अंतराल विश्टेशन वह तो बच्चतनिवेश अंतराल और दूसरा आपका विदेशी व्यापार मतलब आयात निर्यात अंतराल के बराबर होगा ए ओप्षन आपका याँ पे सही है अगला है निम्न मेंसे कौन सा कथन सही है विकासिल देशों पर व्यापार का बेकवाश प्रभाव विदेश व्यापार के प्रभाव के प्रतिकुल होता है बिल्कुल सही बात है, तुसरा, spread व्यापार प्रभाव का अर्थ अल्प विक्सित देशों के उत्पादों की मान में व्रद्धी होता है, ये भी बिल्कुल सही है, फिर विकासिल देशों पर व्यापार का बेकोश प्रभाव व्यापार के लिए नुकुल प्रभाव नहीं, प्रतिकुल होता है, तो देखिए, A option आपका सही होगा, B option आपका सही होगा, और C क्या है, व्यापार के script व्यापार की अर्थ विक्सित देशों के technology और ग्यान का अल्प विक्सित देशों तक विस्तार होता है, C को हम क्या करते हैं, spread effect करते हैं, तो A, B, O, D आपका यहाँ सही है, ठीक है ABD मतलब A option आपका यहां पर अगला देखिए हेरोट की वरदी मोडल में इस्तिर अवस्ता वरदी तबी होगी जब क्या होगा, आपका GA GW और GN क्या होते हैं बराबर होते हैं, जिसमें GA आपको क्या दर्शाता है, actual growth rate क्या है, ठीक है, वास्तिविक वरदी धर को दर्शाता है, GW आपका क्या दर्शाएगा, वारंटेट वरदी दर को दर्शाएगा, और GN आपकी प्राकरतिक जो natural growth rate होती हैं, उसको दर्शाता है अगला है, यहां पे खालिस्तान है का संबन, I वित्रन के उल्टा, यू आकारित परिकल्पना से है, उल्टा, यू मतलब इस तरीके से आई वित्रन के बारे में, अगर हम देखें, तो जैसे देशे किसी देश का विकास होता है, प्रारम में क्या होता है, जो प्रतिवेक्ति आए, वो क्या होती, बढ़ती है, या आए की जो अस मानता होती, वो पहले-पहले क्या होती, बढ़ती है, और फिर क्या होती है, घड़ती है, तो यह जो अउदाना है, वो किस के साथ में संबन्दित है, साइमन कुजनेट्स के साथ में संबन्दित है, स्वायत निवेश अव लंबित होता है autonomous investment के अगर हम बात करें तो यह आपकी income है आय और इसके सामने कैसा बनता है parallel बनता है मतलब आय के उपर निर्भर निर्भर निकरता है जो स्वायत निवेश होता है किसके उपर निर्भर करेगा किसी देश में जो population growth rate है जनसंक्या वर्दिदर, शमिक की वर्दिदर क्या innovation होग एन के उपर निर्भर करेगा B, C और D के उपर निर्भर करेगा यह इन के उपर निर्भर करता है I के उपर निर्भर नहीं करेगा अगला है राश्टी स्तर पर एक चोटी की cooperative संगटन है जो चैनित क्रशी उत्पादों का समारण विस्तरन निर्यात एवं आयात करती है ठीक है आपका हो जाएगा Option C, National Agriculture Co-operative Marking Federation of India अगला है ग्यारवी पंचवर्ची उदना उद्धी में केंदरी सरकार के कर रज्जिस की प्रवर्थी सकल गरल उत्पात के प्रतिशत के रूप में क्या होई थी उसमें घटती होई थी B option आपका अगला है भारत में सारज्जिक वेक के कुशल प्रबंदन के लिए घटित उच इस्तरी विशेशक समेती के अध्यक्ष कौन नियुक्त किये गए थे सारज्जिक के एक कुशल प्रबंदन किया जाए इसके जो अध्यक्ष थे वो कौन थे रंग राजन अगला देखिए तेरवे वित आयोक के प्रमुक सुझाओं में से किसे शामिल नहीं किया गया है तेरवे वित आयोका आपकी आगामे एकजाम के लिए किसी प्रकार का इम्पोर्टेन नहीं होंगा लेकिन वित आयोकी जो सिफारिशे वा आपकी थी 2010 से 2015 के लिए तेरवे वितायोकी देखिए 2015 से 20 के वधी के लिए जिसको बाद भी एक साल के लिए बढ़ाया गया था और जो आपका पंदरा भी ताय गया उसकी सिफारिश आपकी 2021 से 26 तक के लिए है सार्जिक वे के कुशल प्रबंदन में किसे शामिल नहीं किया जाता है ट्रेजरी प्रणाली को लागू करना ठीक यह आपका शामिल नहीं किया जाएगा अगला है क्रेश शक्ति समता यह दर्शातियं की भुकतान संतुलन भुकतान की असंतुलिता को इस्फिती का परिनाम है जो सुधारा जा सकता है ट्रेकर विदेशी विनी मैदर की किमत में वर्दी के उसी प्रतिशाति मतला वसमें आपका उप्षन हो जाएगा ट्रेकर शुल्क लागू करने का परिनाम होता है शूल कर यहाँ जो काम प्रसूल कर trainer करते हैं अगर कोई देश प्रसूल को अपनाता है तो प्रसूल को अपनादेसे क्या होगा च्छा अलगा परभाव पड़ेगा आयात माल की किम human क्या होगी बढ़ जाएगी और निर्यात क्या होगे आयात कर रहे हो क्या हो गया मेंगा हो गया इससे हमारे देश में उत्पदन क्या होगा बढ़ेगा तो शुल्क टेरिफ लगने से क्या होगा इस सारे प्रभाव पढ़ेंगे D option आपका यहां पर सही है अगला देखिए सुची एक को सुची दो के साथ में आपको यहां पर मिलान करना है IBRD ठीक है विश्व बेंग के अगर हम बात करें ठीक है तो विश्व बेंग जो है वो क्या करता है ठीक है वो निर्मान कारियों के लिए क्रसे क्या होगा आधार बुथ जो हमारे निर्मान कारियों तो उनके लिए वो धनुपलब करता है तो बिल्कुल सही है आपका एक के सामने क्या आना चाहिए वो ना आना चाहिए उसके बात में IDA को क्या कहा जाता है सोफ्ट लोन विंडो कहा जाता है ये भी आपका सही है IFC प्राइवेट सेक्टर को बेंक देने का काम करता है और IEMF क्या करता है किसी देश का भुकतान संतुलन बेलेंस और पेमेंट में अगर डेफिसिट है घाटा है तो उसको सुधार करने के लिए रिंड देता है मतलब जो ओप्शन आपके लिखे हुए ना करम से लिखे हुए अगला है विशेच आरण अधिकार अंतरास्ति मुद्रा कोश की मुद्रा है ठीक और यह मुद्रा कोई किसी चीज की भूतिक नहीं मतलब फिजिकल नहीं किसी चीज की बनी नहीं केवल यह क्या होती एक तरह से प्रविश्टी की रूप में खातों में लिखी जाती अगला यहां पर सुची एक को सुची दो के साथ में मिलान करना है ठीक है डव्यू टियो सामनित व्यापार पर मातरात्मक उप्यों के प्रतिबंदों को रोकता है यह आना चे आपका थ्री आई एम एफ ठीक है अंतरास्ति मुद्रा कोश क्या करता अब यह में उपर देख सौफ्ट लॉन खिड़की ठीक है यह आपका हो जाएगा और फिर ट्रांस पेस्वीट पार्टनर्शिप व्यापार समझोता निम्न मेंसे कौन सा देश आसियान का सदस्य राष्टर नहीं है तेकि आसियान की स्तावन तक हुई थी 2010 में और भारत अबीज तक इसका सदस्य राष्टर नहीं है यहाँ पर अगर हम देखें तो वियत नाम होगा है इंडोनेश और जापन नहीं है तो देखें जापन नहीं यह केवल ठीक है बाकी तो जैसे इंडोनेशिया है वियत नाम है ठीक है सिंगापूर आपका हो गया फिलिपिन्स हो गया मैनमार मलेशिया कमबोडिया यह सबी आसियान के सदस्य राष्टर नहीं है अगला है निम्न मेंसे कौन सा भारत में मुद्रा निती का उद्धेश नहीं है मुद्रा निती के द्वरा अर्थ व्यस्ता में इस्तिर्था लाने का प्रियास किया जाता है आर्थी विकास को बढ़ाने का प्रियास किया जाता है देकि यह आपका है मुल्ले में इस्तिर्था का भी है विदेशी व्यापार के साथ में सम्मद्नित नहीं है विनिमेदर को निर्धारित करना नहीं है मतलब A और B आपका यहाँ पर सही है A और B सही है ठीके लेकिन A और B तो आपका उप्षमन नहीं है अच्छा यह पुछा नहीं है मुद्रिक निति का उद्देश नहीं है A और B तो है C और D उद्देश नहीं है यह पोशन थोड़े से ध्यान से आपको यहाँ पर देखना C और D मतलब C और D C और D मतलब और B option आपका हो जाएगा C कौन सा मुद्रिक निति का उद्देश नहीं है यह पुछा वा था अगला है अभी कथन A भारत में मुद्र निति की सामानी भूमी का इस्तिरता के साथ आर्थिक व्रद्दी करना है बिल्कुल सही है RBI उद्योग एवं क्रशी शेत्रों को आज सस्ती दर पर उधार देती है यह गलत है RBI उद्योग जो होती है वो क्रशी शेत्रों को उद्योग को रिन नहीं देता है बनाब जनता को डाइडिक नहीं देता है तो यहाँ पर आपका क्यवल A सही है ठीकिए A सही है इसका मतलब option आपका कौन सा हो जाएगा C deposit का प्रमान पत्र एक मुद्रा बजार के साथ में संबन दीते हैं ठीके जो 12 महिनों के लिए होता है option आपका C next है निम्न मैंसे विशम पद को पहचानी है विशम ठीके देखे new issue market आपका होगे जिसे IPO आता है सरकारी प्रती भूतिया हो गई mutual fund हो गई यह सारे एक दूसरे के साथ में संबन दित कह सकते हैं एक दूसरे से ठीके लेकिन commercial paper जो होते हैं वो अलग दिख रहा है option आपका हो जाएगा इसमें D अगला है भारत में मुद्रा लक्ष के आधार पर मुद्रा निती की संस्तूती किसके द्वारा की गई थी ठीक है monetary policy की इसमें बात की गई है तो यह आपका चक्रवर्ती समितियों ने चीटी के option आपका इसमें B अगला है निमन कतनों पर विचार कीजिए भारत में सभी राश्ट्री करत जो और सभीन्ता अमोटी साफ़ना थ्लिकि valor आपका यहां पर पहला औक्शन ही साही है रेजर松ी इसमें शामिल ए सभी ही राश्टी करत भीन्त फर्स्ट प्रस्त ने आपका यहां पर सही है ठीक है इसमें आपका हो जाएगा एक उप्शन एक मीट बारत में सभी राष्टर करत बेंग मैंने एक गरत लगा जाए थी कि पहला कतन सही है ए सही है इसका मतलब का कौन सा ओप्शन हो जाएगा बी ओप्शन आपका सही होगा ठीक है कतन एक सही है और कतन दूसरा जो हमारा वो क्या है गलत है वापिस है अब भी कतन है उदार व्यापार नितियों के पश्चाद भारत में आर्थिक व्रदी में तीजी है यह ठीक है 1991 में भारत में जो उदारी करण की निती अपनाए गए थी उसके बाद में आज जो ग्रोथ हमारी है वो बड़ी है बिलकुल सही है निजी उद्यम को भारत के वी निर्मान उद्योग में व्रदी में सहयोग का मोका मिला है तो यह कतन भी आपका सही है मतलब दोनों कतन जो आपको दे रखें वो सही दे रखें तो ओप्शन आपका हो जाएगा इसमें अगला देखिए सुचना एवं प्रोद्योगी उद्योग उच ज्यान आधारित हैं जिनका विकास भारत में तेजी से हुआ है बिलकुल सही है उच ज्यान आधारित उद्योग को सरकारी सायता के आवशकता नहीं पढ़ती यह कतन आपका गलत है ठीक केवल A सही लग रहा है है पर ओप्षन आपका इसमें कौन सा हो जाएगा C ठीक के फिर देखिए आपको सुची एक को सुची दो के साथ में मिलान करना है पुंजी बाजार का जो नियमन है वो किस के द्वारा किया जाता है C.B. के द्वारा तो ये आजाएगा आपका सेबी फिर आपका सेबी यहाँ पर ठीके तिसरा आएगा सबसे पहले सेलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल यह है RBA की जो मोनेटरी पोलिसी है उसका एक उपकरण है फिर राजकोशी निती संतुलित बजट के साथ में संबंजित है और उद्योगी की निती जो है फेमा कानून के साथ में संबंजित है इस तरीके साब को यहाँ पर मिलान करना है फिर अगला है वीत आयोग के अध्यक्षों को काल करम अनुसार बढ़ते वे करम में लिखना है तो देखिए सबसे पहला जो वीत आयोगा है था 1951 में उसके अध्यक्षों कों थे के सी नियोगी तो सबसे पहले आपका क्या आना थी यह सी कहां पर दे रखा है देखो A और B ओप्शन में दे रखा है और उसके बाद में अगर हम देखे रंग राजन, केलकर और रेड़ी ठीके देखो उसके बाद में आपका सबसे पहले आजाएगा केसी नियोगी 1951 में उसके बाद में आजाएगा आपके रंग राजन 2002 में फिर केलकर 2007 में और YV रेड़ी जो है 2013 में ठीके इस हिसाब से आपको यहापे मिलान करना है अगरा देखिए निमन लिखित को काला क्रमनुसार में सज़एए 14 बेंकोक का जो राश्तिकर्ण हुआ था वो कब हुआ था आपका 1969 में HBA का राश्तिकर्ण कब हुआ था 1955 में RBA का राश्तिकर्ण कब हुआ था Nationalization of RBA कब हुआ था आपका 1949 में और जो LIC उसका कब हुआ था 1956 में तो इस करम में आपको व्यवस्तित करना है इन्हें अगला है यदि अप्रेल 2016 के लिए उब्वक्ता सुचकांग आपका कितना है 120 और अप्रेल 2017 में कितना हो गया 126 तो मुद्रा SPT की दर में कितने प्रतिशत व्रद्धी हुई है देखी पहले 120 था और हो गया 126 तो परिवरतन कितना हो आप 6 का अपोन पहले कितना था 120 मल्टिप्लाइ कर दो इसको किसे 100 से 20 100 में 20 का डिवाइट कर दो कितना जाएगा 5 5% मतलब यह उप्शन आपका यहाँ पे सही है अगला है क्रशी के समझोते के अंतरगत व्यापार को दुशीत वल सभी गरेलू सायता को एक बोक्स अंबर बोक्स आपका ठीक है यह हो जाएगा आपका C ओप्शन अगला है भारत जैसे श्रम आदिक के वाली अर्थ वेस्ताओं में बढ़ती हुई जन संख्या के लिए खाद्य आदिक का प्रावधान किया जाना चाहिए बिल्कुल सही है मांग में वर्थी के कारण खाद्य परदार्तों की किमतों में वर्थी हो जाती किमते बढ़ जाती है एसलिए हमारे पास में स्टोक होना आवश्या के है तो यहाँ पे दोनों कथन सही हैं और व्याक्या भी सही की गई है अब यहाँ पे सूची एक को सुची दो के साथ में आपको मिलान करना है तो प्रधान मंत्री फसल अभीमा योजना कब आई थी 2016 में ठीक है यह आपका 2016 में थी फिर उसके बाद में महात्मा गांदी राश्ट्री ग्रामिंट रोजगार गारंटी कारिकरम आपका ठीक है यह आपका आया था 2005 में आया था उसके बाद में राश्ट्री क्रशी विकास योजना ठीक है राश्ट्री क्रशी विकास योजना इस तहीं किसे मिलान करना है क्रशी साख प्रदान करने वाली संस्ताओं को अंश्दान के आरोही करम में ववस्तित कीजिए ठीक है तो देखो सबसे पहले आपका इसमें ज्यादा किसका है नाबाड का है सबसे पहले आपका आजाएगा सहेकारी यह डी आजाएगा चेतरी क्रामिन बेंग फिर उसके बाद में सहेकारी बेंग फिर हमारे राश्ट्री करतवानिजिक बेंग और फिर आपके नाबाड DCBA ओध्योगिक नितियां एवं अधिनियमों को उनके वर्ष के आधार पर व्यवस्तित करना है नई ओध्योगिक नितियां की कब आई थी 1991 में राश्ट्री वी निर्माण निति आई थी आपकी 2011 में ठीक है फिर आपका है ओध्योगिक निति रिजुलिशन 1956 और फिर मेक इन इंडिया याए थी आपका 2014 में अगला है आर इक्वल टू 0.8 आर के मुली 0.4 के अपेक्षा दो गुनी निकटा इंगित नहीं करता है बिल्कुल सही दो गुनी नहीं होगा दो गुना इससे को मतलब नहीं ठीक यह 0.8 है और यह 0.4 इसका यह रिज़ा नहीं कि यह डबल है, सम्मद्नों की निकटता y के आनुपातिक, r के आनुपातिक नहीं होती हैं, बिलकुल सही, दोनों आपके, सही है यह आप है, अगला है, बड़े आकार की नियाईदर्श के लिए सब वित्रन, सामाने वित्रन हो जाते हैं, बिलकुल सही, आपका, normal distribution हो जाएगा, जि अब यथार्त नियाधस परिक्षनों में मूल्बुत मानिता है की मूल जनसंक्या जिसमें से नियाधस लिया गया है साम्भाने नहीं नहीं ठीक कि यह मानिता लिजाती है जब हम सेंप्लिंग पड़ते हैं कि जो हमने रिए हैं ठीक कि वारी पुपुलेशन के आमारी नोर्मल नहीं है सम्मागर वित्रन तब उपस्तित होता है जब जन संग्यां प्रत्य एक मुली का अधियन किया जाता है इसके माध्य एवं प्रमा वित्रन का पूर्णा ज्यान होता है बिल्कुल सही आपके दोनो ठीक है, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ओप्शन ए नेक्स्ट हैं प्रत्यस्तापन की सीमान दर्ग को गणना वच्चक उप्वी की ताके सकल आउकलन दवारा ग्याद की जा सकती है ठीक है, ग्याद कर सकते है ठीक है, M, R, S को कैसे ग्याद किया जाएगा जो आपका M, U, X है ठीक है, M, U, Y है इसको आउकलन के दर्ग ग्याद कर सकते हैं, बिल्कुल सही है हो रहा और उप्वक्ता के समान, उदासिंता वक्र पर गमन का आउकलन क्या होता है शुन्य होता है Moment of consumer along the same differential curve ठीक है, एक ही वक्र पर अगर moment हो रहा है तो इसका जो आउकलन होगा, वो आपका क्या होगा शुन्य होगा, ठीक है, बिल्कुल सही है दोनो अगला है लागत फ्लंस इक्वल टू 4X क्यूब माइनर 9X स्क्वाइर प्लस 10X प्लस 10 दियोए है, उसत लागत निकालने तो उसत लागत निकालने के लिए क्या करो यह जो आपका एक्वेशन है, इन सब में हम क्या करेंगे X का डिवाइट कर देंगे तो देखो 4X क्यूब की जग़े क्या जाएगा 4X स्क्वाइर आजएगा फिर 9X स्क्वाइर की जग़े 9X आजएगा 10X की जगा 10 आजएगा और 10 की जगा X आजएगा मतलब जो उसत लागत आपकी होगी वो कौन सी होगी 4th option में लिखी हुई है फिर उसत लागत का ढ़ाल निकलना तो आप क्या करोगे इसका आउकलन कर देंगे वोसत लागत वकर का ढ़ान होगा सीमान लागत निकलने लिए क्या करेंगे हम यह जो कुल लागत उसका आउकलन करेंगे तो 4X क्यूब का आउकलन क्या हो जाएगा 4 x 3 12 x स्क्वाइर रहना चाहिए सबसे पहले तो देखो यह रट ठीक है तो यह आपका क्या हो जाएगा सीमान लागत और सीमान लागत का ढ़ाल निकलना है तो यह जो सीमान लागत इसका आप क्या करोगे आउकलन करोगे तो 12 x स्क्वाइर क्या होगा 24 x होगा 18 x क्या होगा 18 और 10 क्या होगा जीरो ठीक है इस तरीके साथ आपके मिलान करना है अगला है जनमदर का अर्थ एक वर्ष में प्रति लाख विक्टियों पर जीवित बच्चों की संख्या से नहीं होता है जन्दर का समन्द जो होता है वो किसे होता है प्रती एक हजार जन्द संख्या पर जीवित बच्चों की संख्या से होता है तो पहला यह ता आपका गलत हो गया भारत में लिंगानुपात का आशय प्रती हजार पूरुष जन संख्या पर इस्तियों की संख्या से हैं तो यह तो आपका सही है ठीक है केवल भी सही है फिर इस सकल पुनुर्टवादंदर जी आर आर ग्याद करने का जो सुत्र हैं में से क्या है टिक है इन दोनों सुत्र से ग्याद कर सकते हैं A और B अगला है 2001-2011 की यह ओधी में बारत की जन संख्या बड़ी यह बिल्कुल सही है और इस अधी मर्तिदर में कमिया यह बिल्कुल सही है अगला है वेश्वीक अर्थविस्ता के अंतरगरत वर्तमान समय में किसमें प्रमुक परिवर्तन हो रहा है टिक है यह ओए बी सी तीनों में अगला है निम्रिकृत को मूद्रेस्पीती दर्ब बढ़ते हुए क्रम में व्यस्तिप किजिए टेक है रेंगती हुई में पांच प्रतिशत से या दो तीन प्रतिशत की व्रति होती है चलती हुई में आपकी पांच से दस होती है पांच से दस प्रतिशत तक किमतों में व्रति होती है दोड़ती हुई में 10 से 20 प्रतिशत और 20 प्रतिशत से ज़्यादा को खेते हैं अति इस्पिती तो यह साब साब को प्रम देखना है स्वह सह सम्मन्द की जहाच के लिए निम्निमेसिक किस परिक्षन का प्रियोग किया जाता है ठीक है D option आपका है फिर आपका है कुर्णो डियोपुली मोडल उत्पादन के सीमान कीमत को क्या मानता है शुन्ये और उसका जो प्रतिदवंदी ये वो अपने उत्पादन को इस्तिर बनाए रखेगा ये माना जाता है ठीक है B option आपका यहाँ पे सही है अगला है विनी मैदर का ब्रेटेन वूड सिस्टम का अबाए था 1944 में ठीक है और उसमें कुछ परिवर्टन किया जा सकता ऐसा माना जाता है ठीक है एड़िस्टेबल होता है नितियों के वे कौन से गुच हैं जिनका कुछ समय पूर्वा आरारबी के संदर में उप्योग हुआ था ठीक है ये दो नव ए और भी और फिर अंतिम प्रस्ण है उत्तर आर्थिक सुधार काल के दोरान भारत के क्रशी कुल विदेशी निवेश में व्यापक उतार चड़ाव देखा गया जिसका मुख्य कारण क्या है दो